हेलो एस्पिरेंट्स, आज हम अपनी डेली वोकेबलरी के इस इनिशिएटिव में आगे चलते हैं। तो अब हम उन वर्ड्स को देख लेते हैं। ये देखिए, आज का पहला वर्ड है Abdicate, जिसका मतलब होता है त्यागना, give up the throne, fail to carry out a duty. तो Abdicate से आप ये सोच लीजिए कि अब नहीं होगा, ए बी से। तो अब नहीं होगा मतलब हमने वो चीज़ त्याग दी, तो Abdicate का मतलब होता है त्यागना। फिर सेकंड वर्ड है हमारा Abduct. Abduct का मतलब होता है किडनैप या फिर अपहरण करना। तो Abduct में आप ये सोच लीजिए कि एक बेबी का किडनैप हो गया, तो बी ए से आप याद रखिएगा बेबी, बेबी को दूर ले गए, तो डी यू से आप दूर समझ लीजिए, तो उसका अपहरण हो गया। थर्ड वर्ड है हमारा Aberrant, मतलब नॉट नॉर्मल, धर्म पथ से हटने वाला। तो Aberrant में आप सोचिए कि आपने एक रैट देखा है, एबनॉर्मल रैट देखा है आपने, आप माइंड में उसकी एक इमेज ले आइए एक एबनॉर्मल रैट की। तो आप जब उसको देख रहे हैं तो मतलब वो नॉर्मल नहीं है। इससे आप Aberrant का मतलब याद रखिएगा, नॉट नॉर्मल, धर्म पथ से हटने वाला। फिर हमारा फोर्थ वर्ड है Abet. Abet का मतलब होता है एनकरेज करना, उकसाना। तो Abet में आप सोच लीजिए कि आपने बेट लगाई है, फिर आप थोड़ी बेट लगाते हैं, उसके बाद हमें और एनकरेजमेंट मिलता है अगर हम जीत जाते हैं तो, कि अब और बेट लगाते हैं, तो ये हमें उसका एक एनकरेजमेंट जो मिल रहा है उससे आप Abet का मतलब याद रखिएगा, एनकरेज। फिर हमारा नेक्स्ट वर्ड है Abeyance, जिसका मतलब होता है ठहराव, इन टेम्प्रेरी डिसयूज़ और सस्पेंशन। अब अगर हम किसी को बोल देते हैं अबे, तो वो जो कर रहा होता है वो रुक जाता है ना, तो उससे आप याद रखिएगा Abeyance का मतलब होता है ठहराव। Thank you, all the best.